लाइसन्स इस्टॉल करने के लिए आपको यहां पे system platform के अंदर सर्वर management के अंदर license management में जाना है और यहां से launch करवा देना है weblm यहां पे जो इसका user name है वो है admin और जो password है वो default password होता है weblm admin I think so यहां से इसका आपको login करना है login करने के बाद आपको इसका mac address बता होना चाहिए रिसके अगेंस्ट आपका license generate होता है तो यह server properties में जाके आपने mac address अगेंस्ट आपको एक फाइल सेंड करेंगे जो कि लाइसंस फाइल होगी तो लाइसंस फाइल आपने यहां पर जाके इस्टॉल लाइसंस में सलेक कर लेनी और इंस्टॉल कर देना है लाइसंस so it's a simple video thank you very much for watching and liking my videos hope